हाई गाईस विल्कम बेक टू माई चैनल तो आज है जन्मस्टमी और आज है फ्राइडे तो आज के दिन में मैं कुछ ड्याइवाई बनाया और उसके साथ मैं कि ऐसे वगवान का पूजा किया वो सब आपको दिखाऊंगी तो पहले मैं एक चीज बनाऊंगी वो है वगवान के लिए जूला और अभी मैं इस जो पीज बोट को कट कर लिया था स्क्वेर करके इसके उपर मैं अभी ग्लू लगा रही हो पूरा और ग्लू लगाने के बार मैं जो जूला बनाऊंगी वगवान का वो बनाऊंगे आइस क्रीम का स्टिक से तो मेरे पर थोड़ा कलरफुल तो फ्रेंड्स मैंने मेरे काम का सुविधा के लिए अलग-अलग करके फोट टाइफ का जो आइसक्रीम का स्टिक है एक-एक कलर का अलग से सजा कर रख्यू और अभी एक एक लेके एक राइट पहले दूंगी फिर रियो लो फिर ब्लू और फिर ग्रीन ऐसे करके रंडमली सजा लूँगी और यह जो पिजबोट है उसको कवर कर दूंगी करने के बाद मैं यह जो ग्लू अभी दिखा रही हूँ उसी से मैं उपर का जो स्टेंट है वो लगाऊंगी और अभी मैं साइट से भी ऐसे दो-दो करके स्टिक कर लिया था क्योंकि मेरा जो भगवान है नंद गुपाल है वो थोड़ा भारी है तो इसलिए मैं एक-एक स्टिक नहीं दो-दो स्टिक को पहले जॉइंट कर लिया था ग्लू से करने के बाद साइट से ऐसे लंबा करके इसमें यूज किया था ग्लू गन और अभी मैं जो कागज का ऐसा लंबा-लंबा स्टिक जैसा हार्ड बना लिया तो यह पेपर से बनाया नॉर्मल जो न्यूस पेपर होता है उसी से तो इन में से मैं दो यूज करूंगी जो सबसे अच्छा हार्ड है तो उसको पूरा जो म मिजर्मन करके उसका शेप बना लूँगी और इसके उपर मैं कोई कलर नहीं करूंगी मैं उसको कवर कर दूंगे क्योंकि कलर करने में थोड़ा टाइम लगेगा तो इसलिए मैं इसके उपर कवर कर दूंगी थोड़ा लेस से मेरे पास स्टोन का थोड़ा लेस है तो मैं व और अभी दोनों साइड में थोड़ा हार्ड होने के लिए मैं आइस क्रिम स्टीक लगा के उसके उपर लेस लगा दिया और मिडल में आप लोग जो देख रहे हो वाइट कलर का कागज दिख रहा है अभी निउस पिपर उसको भी मैं कवर कर दूंगे ऐसा लेस लगा के तो अ अभी ये मेरा जूला एकदम पर्फिक्ट बन गया है और अभी मैं इसमें थोड़ा मोती मेरे पास था वाइट कलर का तो वो मैंने लगा दिया था थोड़ा गॉर्जिस दिखाने के लिए और रसी से उपस टिक भी कर दिया तो मैं अभी इसको अच्छे से सजाओंगी फ्लावर से और भगवान को भी सजा के बिठाओंगी कप् मैं साड़ा फोग बनाना सब कुछ दिखाऊंगी तो तो अभी मैं पूजा स्टार्ट कर रही हूँ हाई गाईज वलकम बेक टो माइज वाली हो तो मेरे कल्चर में जैसे पूजा कर होता है तो मैं वो ही आप लोगों के साथ शेयर करूँगी और अभी मैं जो भगबान के लिए छूला बनाया इतना सिंबल डेकोरेशन किया मैं इसे कॉर्णर में भगबान को रखते लिए नंद गुपाल का भोग लगाऊंगी इसलिए इसको मैं पहले अविशेक करूँगी इसके बाद उसको फोल से सजाऊंगी फ्लावर से और मेर आप लोगों को मेरा ये सिंबल डेकोरेशन कैसा लगा है फ्लीज कॉमेंट करके बताना और मैं थोड़ा ही कुछ भोग का पिपरेशन किया आई थिंक आप लोगों को बहुत अच्छा लगेगा मेरा सिंबल पूजा और सिंबल ही मैंने कैसे जनमस्ची में सलिबिट कर रहे शएक गणिंग करने के बताना मैं अभिभवान का अभिशत शड़ा कहके लिए थे एक प्लेट ले लिया तो इसे प्लेट में इस प्लेट को हम लोग बिंगॉली में बोलते है कैषर प्लेट काषर, बाठी ये इस टैप का ही क्ःप का ए भोलते है में थोड़ा घी मिला गया और इधर मेरा हनी है और मतलब हम लोग बिंगॉली में मधू बोलते हैं हनी है और इसको गंगा जल से नहाना पड़ता है जैकि मेरे पास तो इधर दंगा जल मिलना possible नहीं होता है तो इसलिए मैं इधर भगवान का अभिशेख करने के लिए मैं नारील का पाणी उस करूंगे उसके साथ धाणी उस करूंगी मिल्क एम घी तो इसीसे मैं भगवान का इधर मैंने जो चीज ले लिया तो इस सारी चीजों से मैं भगवान का पहले अभिशेक करूंगी और अभिशेक के बाद उसको अच्छे पानी से नहाने के बाद मैं उसको ड्रेस पहनाऊँगी तो इधर से मैं एक सुंदर सा छोटा सा ड्रेस लिया भगवान के लिए कली गई थी शाम को मैंने बोला था कल का ब्लाग में कि मुझे बाहर जाना है तो तब गए जाके मैंने ये छोटा सा ड्रेस लेकर आई पिंक कलर का और थोड़ा फ्लावर लेकर आई हूँ क्योंकि मैं पहले जाहर रहती थे उधर तो कुछ पूजा करने के टाइम फ्लावर नहीं मिलता था क्योंकि उधर प्लाइंट था प्लाइंट में जितना फ्लावर होता है तो उसे से पूजा करना पड़ता था लेकिन इधर न्यूजरसी में हर तरह का फ्लावर मिलता है उसके तो कल इतना भीकता दुकान में माला नहीं ले पाया क्योंकि माला खतम हो गया था तो मैं सिर्फ ये रोज लेकर आई हूँ और ये जो जैस इधर तो सब लोग बोलता है इसको लीली लेकिन हम लोग बोलते हैं रजिनी गंधा तो इसी से मैं माला वहार बना लूँगी और इसी से पूरा डेकरेशन करूँगी तो मैं पस्ट अभिशेक कर लेती हूँ और चीज यूज़ करना है हल्दी तो हल्दी फस्ट थोड़ा ही लगाना है उसका ठीका या जिसके घर में पूरा बड़ा नंदगुपाल है करश्टि पतोर का या काशा का होता है काशा का होता है यह इस बेंगॉली फरशन काशा पीतल तो वो पितल का जो होता है मतलब नंदगुपल उसको आप लोग सब कुछ से नहा सकते हो लेकि मेरे पास वो ताइफ का नहीं है मेरे पास ऐसा ही है मेरे भाई नहीं खड़ित कर दिया था यह पूरा मार्बल का है और यह सब कलर किया हुआ है तो मैं जादा कुछ नहीं लगा अपमें लगा लेगो फोरा कल्दी और लस्ट में में नारियल पानी उसकर रही हूँ और मेरा भगवार का अभिशेख कम्प्रीट हो गया है तो अभी मैं इसको अच्छे से पानी से नहा लोगी और नहाने के बाद इसको सजा के मैं इस जोला में बिठा दूंगी तो इसको मैं नहाने के लिए थोड़ा में लेकर जाड़ी हूँ नहीं तो इतने पूरा गिला हो जाएगा तो भगवार को नहा के मैं लेकर आ रही हूँ तो मैं भगवार का अभिशेख कम्प्रीट कर लिया और अभी मैं भगवार को अच्छे से सजाओंगी और मेरे कुपाल का न ये ऐसा हाड भी है उसके हाथूं का बाला भी है सब कुछ है तो उसे से मैं अच्छे से सजा लूँगी तो मेरा भगवान को छूला में बिठा दिया ये है भगवान का छूला ये से हिला सकते है ये बहुत हार्ड में है बहुत हलका है और भगवान थोड़ा भारी है नंदकुपाल तो मैं जादा इसको हिला नहीं हिलाऊंगी और ये मेरा सिंपल सा छूला है तो अभी मैं इसको माला चड़ाओं जो रूपर का जो सब भगबान है मेरा मैं सबको अच्छी से सजाओंगी तो मैं भी माला हार सबको चड़ाओंगी तो इसके लिए मुझे थोड़ा टाइम लगेगा माला को थोड़ा रेड़ी करना है मुझे अब भगबान का अभी सिर्फ आरती होगा और मैं माला चड़ाओंगी तो इही मेरा अभी पूजा करना थोड़ा बाकी है और यह है मेरा घर का जनमस्टमी का पूजा और मैं ऐसे ही करती हूँ वगबान का पूजा करना उसको सजाना उसके लिए भोग चराना तो मैं इसलिए सब कुछ ready किया तो इधर तो सब कुछ अकेली करना पड़ता है तो मेरा सब कुछ हो गया है अब ही मुझे सिर्फ माला बनाना है मतलब हार चराना है तो इसके लिए मैं हार बना रही हूँ और सिर्फ आरती करना है और आरती के बाद मैं थोड़ा भगवान का मंत्र बोलती हूँ तो इसके वो मैं आपको दिखाने पाऊंगी वीडियो में तो एह ही है मेरा जन्मस्टमी celebration और रात में आए थिंक हम लोग इश्कन टेंपल जाएंगे और थोड़ा घर में गेज़्ट भी आएगा पूजा देखने के लिए तो एह ही है मेरा ब्लॉग तो आप लोगों को बहुत अच्छा लगेगा तो आज के लिए गुडबाई बढ़ा देखने के लिए और देखनी तो प्रेंज अभी हम लोग आए है इशकन टेंपल में और रात का ग्यारा बज गया है और हम लोग रात में गये हैं क्योंकि डीनर करके गये हैं इसलिए क्योंकि उदर जाने के बाद हमको सिर्फ आरकी देखना है रात को बाड़ा बगी के बाद जो आरकी होगा तो इसके लिए हम लोग गये थे लेकिन उदर जाके देखा कि इतना सारा भी है प्राउज भी बहुत सारा था सब लोग अपने आप पुछना कुछ कर रहा है और इधर बहुत सारा स्टॉल भी था खाने का स्टॉल था उसके साथ अब लोग फूजा देने का भी थाली का स्ट अभी अंदर जाएंगे क्योंकि भी अभी शेक करना है और अभी शेक के लिए भी अलग सा लाइन हो आए है तो हमादो अभी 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 शेक करी मितने हैं अभी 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 शेक करी मितने हैं